पिछले कुछ समय से ईवीएम वोटिंग मशीन के खिलाफ लहरें उठ रही हैं। उसी श्रृंखला में आज विभिन्न अधिवक्ता संगठनाओं द्वारा nagpur स्थित संविधान चौक से ईवीएम की शव यात्रा निकाली गई, जहां बड़ी मात्रा में आंदोलक मौजूद थे। उन्होंने जिलाधिकारी के माध्यम से चुनाव आयोग को ज्ञापन भी सौंपा है। दरअसल ईवीएम को बैन किया जाए और भारत में हर प्रकार के चुनाव, चाहे वह ग्राम पंचायत, नगर परिषद, महानगर पालिका, विधानसभा या लोकसभा, इनमें से कोई भी चुनाव या भिन्न कोई भी चुनाव इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से न लेते हुए यह सारे चुनाव या इस प्रकार के कोई भी चुनाव भारत देश में सिर्फ और सिर्फ बैलेट पेपर पर लेने हेतु आदेश पारित करे। इस मांग को लेकर पिछले पाँच दिनों से अधिवक्ता संगठनाएं आंदोलन करी है। अब उसी कड़ी में आज nagpur से संविधान चौक से ईवीएम की शव यात्रा निकाली गई, जहां बड़ी मात्रा में आंदोलक मौजूद थे। उन्होंने जिलाधिकारी के माध्यम से चुनाव आयोग को ज्ञापन भी सौंपा है, जहां उन्होंने अपनी विभिन्न मांगें रखी। इस समय जानकारी देते हुए अधिवक्ता अभय रणदिवे ने बताया कि बैलेट पेपर पर ही चुनाव लेने का एकमात्र कारण ये है कि उसमें पारदर्शिता होती है। मतपत्रिका पर मतदाता ने कौन से प्रत्याशी के समक्ष मत डाला यह स्पष्ट रूप से दिखाई देता है तथा सील बंद पेटी में वह अपना मत डालता है तो इस बात की निश्चितता होती है कि उसका मत सुरक्षित है। इसी के विपरीत इलेक्ट्रॉनिक्स वोटिंग मशीन में जब कोई मतदाता बटन दबाता है तो उसको पता नहीं चलता कि उसका मत कहाँ क्या है तथा इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन हैक हो सकती है। ईवीएम में हेरफेर और चीटिंग किया जा सकता है और मतदाता के लिए अपना मत उसने जिसको दिया है उसको ही गया है, ऐसी पूर्ण तरह संभावना नहीं होती है। इस कारण भारत के सभी अधिवक्ताओं का कहना है कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को तुरंत ही बंद करें और सभी प्रकार के चुनाव संपूर्ण भारत देश में मतपत्र पर ही करने हेतु आदेश पारित करें, अन्यथा भारत के सभी नागरिक एवं वकीलों को ईवीएम बंद करने की मुहिम चलानी पड़ेगी, ऐसा इशारा भी इन्होंने इस वक्त दिया।
आज या ठिकाणी ई व्ही एमच्या विरुद्ध जनआंदोलन अ, नागपुरा नागपुरातल्या वकिलांनी, अ, सर्व वर्गातल्या वकिलांनी या ठिकाणी सुरुवात केलेली आहे आणि सव्वीस जानेवारीला या ठिकाणी पूर्ण शहरभर एक, अ, बाईक आणि कार रॅली काढून या आंदोलनाची सुरुवात झालेली होती. आणि आश्चर्य बघा की या आंदोलनाला, अ, आम्ही सुरुवात केली आणि आज अ-, अतिशय मोठ्या प्रमाणात वकील, अ, व-, व-, वकिलांचा तसंच इतर संघटनांचा या जनआंदोलनाला पाठिंबा मिळालेला आहे, सहकार्य मिळालेलं आहे. आणि एक मोठं आंदोलन राजधानी दिल्लीला चालू आहे आणि त्या, त्यांनाच एक समर्थन म्हणून एक आंदोलन आज उपराजधानी nagpur जी, अ, बाबासाहेबांची भूमी आहे, कर्मभूमी आहे, बाबा ताजुद्दीन बाबांची कर्मभूमी आहे, ऐतिहासिक भूमी आहे, या ठिकाणी बऱ्याच क्रांत्या झालेल्या आहे आणि इंग्रजांविरुद्ध नागपूरचं जे श-, अ, योगदान आहे फार भयंकर आहे, मोठं आहे आणि त्याच योगदानाची एक पावती म्हणून आज नागपूरच्या वकिलांनी आपलं सामाजिक दायित्व लक्षात ठेवून या आंदोलनाला पाठिंबा दिलेला आहे आणि हे आंदोलन एक देशव्यापी स्वरूप यांनी घेतलेलं आहे. आणि आम्हाला असं वाटतं की हे आंदोलन जे आहे अतिशय गंभीर आंदोलन आहे आणि हा मुद्दासुद्धा फार गंभीर आहे, कारण लोकशाही या देशाची टिकलीच पाहिजे आणि EVM जी आहे ती कशी हानिकारक आहे याचे पुरावे आज लोकांना द्यायची गरज नाही आहे. सोशल मीडियावर आणि जनतेमध्ये तीव्र आक्रोश आहे आणि प्रत्येकाला कळून चुकलं आहे की EVM जी आहे ती कशा प्रकारे मॅनिप्युलेट होते आहे, कशा प्रकारे सेटिंग होत आहे, त्याच्या चीप कशी यायला लागलेले आहे. बेलमध्ये जे चार डायरेक्टर आता अपॉइंट केले गेलेले आहे ते भाजपाचे लोक आहेत, काही प्रदेश पदाधिकारी आहेत, काही प्रदेश सचिव आहेत, काही ओबीसीचे नेते आहेत. अशा परिस्थितीमध्ये ते EVMला कशा पद्धतीने मॅनिप्युलेट करतील?
कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ मनीष टेमरे की रिपोर्ट।